कैनिज़ारो अभिक्रिया, Cannizzaro रिएक्शन में आज हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे प्रॉब्लम जो आपके जेई और नीट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो Cannizzaro रिएक्शन में सबसे पहले जो बेसिक चीज़ें हमें समझनी है कि Cannizzaro रिएक्शन कभी भी उस एल्डिहाइड में नहीं होती जहां पर अल्फा हाइड्रोजन होता है, मतलब अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि यहां पे सांद्र क्षार यानी कंसंट्रेटेड बेस प्रेजेंट होना चाहिए। कंसंट्रेटेड बेस की प्रेजेंस में Cannizzaro रिएक्शन होती है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यहां पे कि यह एक रिडॉक्स अभिक्रिया है और यहां पर असमानुपातन अभिक्रिया होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। असमानुपातन अभिक्रिया में यहां पे हम क्या देखते हैं कि एल्डिहाइड यहां पे कन्वर्ट होता है कार्बोक्सिलिक अम्ल में और दूसरा एल्डिहाइड का अणु कन्वर्ट होता है अल्कोहल में। तो यहां पर हमें ये चीज समझनी है कि मान लीजिए आपके पास यहां पे HCOH है, यह एक एल्डिहाइड है। अगर यहां पर कंसंट्रेटेड NaOH या कंसंट्रेटेड KOH लिया जाए तो यहां पर हम देखते हैं कि हमारा फाइनल प्रोडक्ट हमें एक कार्बोक्सिलिक अम्ल और दूसरा HCH2OH मिलता है। इसका अर्थ यह है कि यहां पर ऑक्सीजन की वृद्धि अर्थात ऑक्सीकरण कहलाती है और हाइड्रोजन की वृद्धि यहां पर अपचयन कहलाती है। और यह एक Cannizzaro अभिक्रिया है, यह एक रिडॉक्स अभिक्रिया है और यह रिडॉक्स अभिक्रिया असमानुपातन अभिक्रिया जिसे हम डिसप्रोपोर्शन रिएक्शन बोलते हैं है। तो यहां पर क्या चीजें समझ में आई कि अगर आपको कोई प्रोडक्ट दिया जाए और आपको पूछा जाए कि बताइए कि ये कौन सी अभिक्रिया है, तो आप बहुत आसानी से रिएक्शन को देखकर बता सकते हैं कि अगर प्रोडक्ट में एक कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल प्रेजेंट है, कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल प्रेजेंट है, इसका अर्थ है कि दी गई अभिक्रिया Cannizzaro रिएक्शन होगी। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन अभी हम डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न देखते हैं, यहां पे देखिए, यहां पर आपके पास कंसंट्रेटेड NaOH अर्थात जिसे हम सांद्र NaOH बोलते हैं, यहां पे प्रोडक्ट क्या होगा, यहां पे दो एल्डिहाइड के समूह हैं, तो एक एल्डिहाइड तो कन्वर्ट होगा कार्बोक्सिलिक एसिड में और दूसरा कन्वर्ट होगा अल्कोहल में। तो यहां पे देखिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे कंसंट्रेटेड NaOH है, क्योंकि यहाँ पे कंसंट्रेटेड NaOH है और ये OH माइनस इस H को निकाल लेता है क्योंकि वह एक अम्लीय H है। तो यहाँ पर हमें जो प्रोडक्ट मिलता है वो ऑप्शन सी है।
नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीसरी इंपॉर्टेंट चीज हमने Cannizzaro अभिक्रिया में देखी कि कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए, कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज कि यहां पर हमें हाइड्राइड ट्रांसफर मिलता है, H माइनस का स्थानांतरण मिलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, H माइनस स्थानांतरण। और यहां पे हमने क्या देखा कि अभी, अब देखिए इस रिएक्शन को हम खुद से करके देखेंगे तो देखिए यहां पर OH माइनस इस कार्बोनिल कार्बन पर आक्रमण करेगा। इसके बाद यहां पर HCO माइनस, यहां OH और D होगा। ये हमारा स्टेप वन है बच्चों, ये हमारा स्टेप वन है। स्टेप टू की बात करते हैं। स्टेप टू में दूसरा मॉलिक्यूल आएगा जो हमारे पास ये है, और यहां पर HCO माइनस, यहां पे D और OH। अब देखिए यहां पे क्या होगा, यहां पर होगा हाइड्राइड का ट्रांसफर। यहां पे ऑक्सीजन कार्बन के साथ डबल बॉन्ड बनाएगा और ये वाला हाइड्रोजन इस कार्बोनिल पर अटैक करेगा। यहां पे क्या होगा, H माइनस का ट्रांसफर होगा, H माइनस का ट्रांसफर। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि Cannizzaro अभिक्रिया में H माइनस ट्रांसफर होता है। तो यहां अगर हम फाइनल प्रोडक्ट की बात करें तो हमें फाइनल प्रोडक्ट में यहां पर मिलेगा हमें ये कंपाउंड। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या-क्या चीजें मिल रही हैं, हम यहाँ पे देखते हैं कि हमें यहाँ पर मिला है ये प्रोडक्ट। तो यहाँ पर अगर हम इसे शॉर्ट फॉर्म में लिखें तो हम कह सकते हैं कि हमें यहाँ पे H2CD हमें मिला है। यहाँ पे आप देखिए हमें जो प्रोडक्ट मिला है वह ये है, ये हमें प्रोडक्ट मिला है क्लास। तो यहाँ पर हम क्या समझते हैं कि यहाँ पे हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए कि हमारा ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा, यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट होगा। यहाँ पे हमें कार्बोक्सिलिक एसिड और डी यहाँ पे है, तो देखिए यहाँ पे हम ऑप्शन ए सी और डी में कंफ्यूजन होगा, तो ए सी डी में देखिए यहाँ पर आपको हाइड्राइड ट्रांसफर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। H माइनस के ट्रांसफर से यहाँ पे आंसर आएगा, तो याद रखिएगा कि H माइनस का ट्रांसफर करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे फिर से आप खुद से करके देखिए और समझिए। तो यहाँ पर ये चीज़ें हमने समझी। अब देखिए यहाँ पे जो रिएक्शन है, यहाँ पे एक हमा-, हमें मिल रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड और दूसरा मिल रहा है हमें अल्कोहल। ये क्या है बच्चों, ये है अल्कोहल और ये हमें मिल रहा है कार्बोक्सिलिक एसिड यानी कार्बोक्सिलिक अम्ल। तो यहाँ पर हमें क्या चीज़ समझ में आ रही है, कौन सी अभिक्रिया, Cannizzaro रिएक्शन, डिस्प्रोपोर्शन रिएक्शन यानी असमानुपातन अभिक्रिया है, ये असमानुपातन अभिक्रिया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी हमने डिस्कस किया।
इस प्रश्न को देखिए, इस प्रश्न में आपसे क्या पूछा जा रहा है, सेम चीज यहाँ पे करनी है, दो एल्डिहाइड के समूह है। तो देखिए यहाँ पे कंसंट्रेटेड क्यूएच, यहाँ मतलब सांद्र क्यूएच दिया हुआ है। यहाँ पर ये प्रोडक्ट क्या होगा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हमें मिलेगा एक कन्वर्ट होगा कार्बोक्सिलिक अम्ल में और दूसरा कन्वर्ट होगा अल्कोहल में। और जब आप यहाँ पर हीट दे देंगे, यहाँ पे हीट दे देंगे या H प्लस, तो यहाँ पे जल निकलेगा। जल कैसे निकलेगा, देखिए यहाँ पे जब जल निकलेगा तो यहाँ पर H2O, तो यहाँ पे जो हमें फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा वो होगा यहाँ पर, ये हमारा फाइनल प्रोडक्ट होगा। तो यहाँ पे C डबल बॉन्ड O, यहाँ पे आपको मिलेगा CH2 और यहाँ पे O के साथ ये कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमें ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए यह एक नंबर, यहाँ ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः और ऑक्सीजन के साथ वहाँ बॉन्ड कनेक्ट होगा। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा। तो इस क्वेश्चन को अपने से करके देखिएगा। आपको ये लेक्चर कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। Cannizzaro अभिक्रिया कितनी क्लियर हुई, ये सभी बातें आपको बतानी है। कमेंट में आप लिखिए कि आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो पा रहे हैं कि नहीं, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें ज़रूर बताइए, हम उस पर वीडियो बनाएंगे, उसका सॉल्यूशन आपको देंगे। तो यहाँ पे हम बेसिक चीज़ों को पहले समझ लें कि यहाँ पे नो अल्फा हाइड्रोजन, फिर यहाँ पे H माइनस का ट्रांसफ़र करना है, फिर यहाँ पे हमने देखा कि असमानुपातन अभिक्रिया हुई है, असमानुपातन अभिक्रिया जो एक रेडॉक्स अभिक्रिया होती है, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट। और कंसंट्रेटेड बेस होगा, मतलब सांद्र होना चाहिए आपका यहाँ पर क्षार। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने डिस्कस किया। आपको ये लेक्चर कैसा लगा ज़रूर बताइए। Thank you so much. पढ़ते रहिए, बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए, क्योंकि पढ़ाई बहुत ज़रूरी है अपनी मंजिल तक पहुंचने के।